हम अपने पार्ट 19 अलंगकार शुरू करेंगे इसमें हम अर्था अलंगकार शुरू करेंगे क्योंकि हम शब्दा अलंगकार कर चुके हैं अर्था अलंगकार क्या होता है कावे में जहां शब्दों के अर्थ द्वारा अकर्शन पैदा किया जाता है यहां एलंकार होता है जहां क्या क्या जाते हैं शब्दों के अर्थ के अर्थ के द्वारा आकर्शन पैदा किया जाता है तो ऐसे perspective उसको अर्था-तंकार कहते हें जैसे अर्था-तंकार चार प्रमुख 및दें उपमा उन्हायार।Ne अलंकार उत्प्रेक्षा अलंकार अतिश्योक्ति अलंकार जो अर्था अलंकार है उसके चार बेदे उप्मा रूपक उत्प्रेक्षा अतिश्योक्ति ठीक है पहला है उप्मा अलंकार जहां दो अलग व्यक्तियों या वस्टूओं में किसी समान गुन के कारण समानता दिखा जाती है वहां उपमालंकार होता है जहां क्या होता है यहंसे होता है दो अलग-अलग यक्ति हैं समानता दिखाई मतलब मतलब के पैर मुलायम कैसे कैसे मुलायम कैसे है कमलों के लिए उप्मा अलकार चांद जैसा मुखडा, यानि चांद की तरह मुखडा है तो इसमें चांद की तरह क्या बताया है? चहरा बताया है, तलवार सी तेज जवान यहाँ पे तलवार की तलवार सी तलवार जैसी जवान, कौन से चीज़ को बताया है? जवान को, जैसे तलवार तेज होती है ऐसे ही जवान भी, ठीक है तो यहां पर उपमा अलंकार है, सेकेंड है रूपा कलंकार, रूपा कलंकार क्या होता है, जहां उपमे में उपमान का भेद रहित आरोप हो, अर्थात दोनों में से कोई नहीं रहे, वहां रूपा कलंकार हो होता है जहां पर क्या होता है उपमे में उपमान का भेद रही तो मतलब जो आगे उपमे हैं उसी में उपमान का पीछे वाले शब्द का क्या है भेद छुपा हुआ है पर दोनों में से कोई भी यहां पर इस्तमाल नहीं हो रहा है जैसे शोबा सिंदू ना अंत रही रही रह अपयोक्त धारत में शोभा में सिंदू का भेद रही तो आरोप यहां रूपा कि लंगका रही किया फिरल संभाना कि जाए वहां उत्परेक्शालंकार होता है जहाँ पे उपमे और उपमान की क्या बताई जाए संभावना बताई जाए वहाँ उत्प्रेक्षालंकार होता है जैसे देखें सोहत ओडे पीत पट शाम सलोने गात मनो नीलमनी सैल कर आतप परियो प्रभात इस उधारन में पीत पट में आतप और शाम सलोने में नीलमनी शैल की संभावना व्यक्ति कही है अथा यहाँ उत्प्रेक्षालंकार है उत्प्रेक्षालंकार में क्या किया जाता है कि ओडे पित शाम सलोने गात मनो नीलमी सैल आताप परियो प्रभात इसमें जैसे तैसे ऐसे वर्ट का यूस किया जाता है किसलिए ये दिखाने के लिए कि कौन सा अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार में जैसे देखे हैं लिखा गया है मानो, मनहू, जानो, आदी शब्दों का प्रेयोग किया जाता है ठीक है? फूर्ट अतिशोक्ति अलंगार जहां किसी व्यक्ति वस्तु अत्वा घटना का बढ़ा चड़ा कर वर्णन किया जाता है वहां अतिशोक्ति अलंगार होता है जहांपर क्या किया जाता है व्यक्ति या वस्तु की कोई भी घटना है इसको बढ़ार चड़ा कर बताया जा रहा है तो वहां अतिषोक्ति अलंकार होता है जैसे देखलो साकेत नगरी है यही स्वर्ग से मिलने गगन को जा रही फिर त BERह इसमें किसका मतलब कहा है? तब बताएगे अधा यहाँ अतिशोक्ति अलंकार है इसलिए यहाँ पर क्या है अतिशोक्ति अलंकार तो अभी हम इतना ही करेंगे और आपको देखे चैप्टर कंप्लीट हो गया है यह जो आपके question answer है ना निबले कित प्रश्णों के उत्तर दीजिए और अंतर स्पस्ट कीजिए यह आपको copy में करने हैं यह दोनों question ठीक है और बाकी आपको book में करने हैं ठीक है thank you all of you for listening me